हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। बच्चे, ऐसे कि आप सभी को पता है SSC की तरफ से एक नोटिस आया है। अब इस नोटिस को लेकर काफ़ी बच्चे परेशान हैं, खासकर SSC GD वाले बच्चे, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है बच्चे, यूट्यूब पर हज़ार तरीके की वीडियो आपको मिल जाती हैं जो आपको भ्रम में डाल देती हैं, ठीक है। और कुछ आपके यार दोस्त आपको बताते हैं कि आपका ये हुआ है, इसमें ये चेंज हुआ है, जो आपको झूठ बोलते हैं और आप उसमें फंस जाते हैं बच्चे, ठीक है। तो मैं आपको बहुत अच्छे से समझाने वाला हूँ, क्योंकि आपको पता है बच्चे 48 पेज का ये नोटिस है, ठीक है। और नोटिस भी बच्चे अगर आप डाउनलोड करेंगे तो वह इंग्लिश में मिलेगा और हर बच्चा इसको समझ नहीं पाता सर कहाँ पर क्या लिखा है। तो पूरा निचोड़ मैं आपको इसका बताने वाला हूँ, इसमें क्या बताया गया है और किस तरीके से आपके एग्जाम में क्या-क्या चेंज हुए हैं और कौन सी कंपनी आपका एग्जाम कराने वाली है, सब कुछ बात करेंगे, ठीक है। SSC GD वाले बच्चे बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं क्योंकि उनको पता है उनके फॉर्म जो आने वाले हैं बच्चे 24 नवंबर को फॉर्म आने वाले हैं, ठीक है। 24 नवंबर को फॉर्म आने वाले हैं और उनका एग्जाम जो प्यारे बच्चे होगा वो कब होगा बच्चे? आप कहेंगे सर फरवरी मार्च 2024 में, ठीक है, फरवरी मार्च 2024 में एग्जाम होने वाला है। अब ये बच्चे परेशान हैं, सर क्या हमारे एग्जाम में कुछ देरी होगी, क्या वैकेंसी लेट होगी, क्या सर कौन सी कंपनी एग्जाम कराएगी, सर सिलेबस में कोई चेंज हुआ है क्या, क्योंकि कोई भी नोटिस आता तो ये डर हमारे अंदर बना रहता है। क्लियर है? सबसे पहले प्यारे बच्चे बात करेंगे नोटिस जो आया बच्चे, इसमें SSC ने क्या किया है, SSC ने एक टेंडर जारी किया है। क्या टेंडर जारी किया है? क्यों टेंडर जारी किया है सर? अब तक तो इसका एग्जाम कराती थी टीसीएस, तो अब क्या टेंडर जारी करने की जरूरत पड़ गई? बच्चे SSC क्या चाहता है, अब तक जो होता था, अब तक जो आपके एग्जाम हुए हैं, जितने भी SSC एग्जाम कराती है, ठीक है, उसमें क्या होता है बच्चे, SSC अब तक जो कराती थी टीसीएस के ऊपर सारी जिम्मेदारी थी, ठीक है, किसके ऊपर? टीसीएस के। टीसीएस को ही क्वेश्चन बैंक तैयार करनी, ठीक है, क्वेश्चन तैयार करनी, और टीसीएस को ही क्या कराना प्यारे बच्चे, आपका एग्जाम लेने का भी उसका काम था और क्वेश्चन बैंक भी तैयार करने का उसी का काम था। तो इसने क्या सोचा है प्यारे बच्चे, SSC ने क्या कहा है, SSC कहता है कि टीसीएस की, क्योंकि अब आप देखेंगे प्रीवियस ईयर पेपर अगर आप देखेंगे SSC की तो हजारों लाखों की तादाद में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं, उनको पढ़ते हैं, केवल उनको अच्छे से रिवाइज करते हैं और चले जाते हैं एग्जाम में देना, और इसी तरीके का पैटर्न बिल्कुल फॉलो होता है, ठीक है। तो SSC क्या चाहता है, जिससे बिल्कुल भी नकल ना हो, ठीक है, नकल को रोकने के लिए और साफ सुथरा एग्जाम कराने के लिए वो क्या चाहता है, अब उसने कहा है कि हम अब क्या करेंगे, अब हम ऐसा करेंगे, क्वेश्चन बैंक के लिए अलग कंपनी, क्वेश्चन बैंक के लिए प्यारे बच्चे अलग एजेंसी, और जो एग्जाम कराएगी उसकी एजेंसी अलग होगी, ठीक है। हम दोनों को अलग-अलग रखने वाले हैं, दोनों क्या करेंगे, अलग-अलग रखेंगे। तो इसने टेंडर जो जारी किया है प्यारे बच्चे, वो किसके लिए किया है, हमें एजेंसी चाहिए, कौन सी एजेंसी, जो हमारा क्वेश्चन बैंक तैयार कर सके प्यारे बच्चे, क्या क्वेश्चन बैंक तैयार कर सके, मुझे वो वाली एजेंसी चाहिए प्यारे बच्चे, ठीक है। कौन सी क्वेश्चन बैंक वाली एजेंसी इनको चाहिए जो क्वेश्चन तैयार करके इनको दे दे, ठीक है, इतना क्लियर है। अब बच्चों के दिमाग में ये आ रहा होगा सर अलग कंपनी अलग एजेंसी क्वेश्चन तैयार करेगी तो सर चेंज हो सकता है कुछ पैटर्न। हाँ, सब कुछ बताने वाला हूँ, थोड़ा वीडियो को अंत तक देख लेना, ठीक है। अब बच्चे आपको पता है अभी तक जो कराई थी कौन सी, टीसीएस कराती थी, ठीक है। टीसीएस का पैटर्न आप बहुत अच्छे से हर बच्चा जानता होगा जिसने तीन चार एग्जाम दे लिए एसएससी के, सीजीएल दे लिया, एमटीएस, सीपीओ वगैरह वगैरह दे लिए, वो सब पैटर्न जान चुका होगा किस तरीके के रीजनिंग के क्वेश्चन उठते हैं, कहाँ से उठते हैं, उसी तरीके की तैयारी करते हैं और पहुंच जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो बच्चे एसएससी ने कहा है हम जो कराते हैं ये एग्जाम कराते हैं, उनके नाम दिए हैं, ठीक है। आप नाम पढ़ सकते हो, सबके क्या नाम दिए हैं, सबके इसने नाम दिए हैं कि हम ये ये एग्जाम कराते हैं, और आपका जीडी वाला भी नाम आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, स्टेनोग्राफर। और आपका जीडी वाला प्यारे बच्चे ये रहा कांस्टेबल जीडी, ठीक है। सबके इसने नाम दिए हैं और सब कुछ बताया है कि कितने फॉर्म किस में भरे जाते हैं सबको, क्योंकि एजेंसी को पूरा डाटा चाहिए। तो बच्चे इन्होंने 48 पेज में पूरा डाटा दिया है, पूरा डाटा देके बताया है कि ऐसे ऐसे ये ये काम है, जब भी तो एजेंसी टेंडर लेगी। क्लियर। अब आगे इन्होंने बच्चे ये भी बताया है कितने फॉर्म किस में आते हैं, वो भी आप सब देखेंगे, क्योंकि जो जो काम की बातें आपकी वो दिखाने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है। जैसे इसने बताया प्यारे बच्चे, ठीक है, इसमें प्यारे बच्चे आप देखेंगे सबसे ज़्यादा फॉर्म अड़तीस लाख अट्ठानवे हज़ार तीन सौ अठहत्तर फॉर्म, ठीक है। रजिस्टर्ड कैंडिडेट, कितने कैंडिडेट ने रजिस्टर किया। और प्यारे बच्चे आप, क्योंकि हमें जीडी वाले पे ध्यान देना है, स्टेनोग्राफर में आप देख सकते हैं कांस्टेबल जीडी, प्यारे बच्चे 2021 का इन्होंने डाटा दिया है, कितने इकहत्तर लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ उनासी बच्चों ने फॉर्म भरा था, ठीक है। अब बच्चे आप देखेंगे 2022 वाली भर्ती भी इसमें दे रखी होगी ज़रूर, SSC GD 2022, बच्चे ये रही 22 वाली, ठीक है। इसमें थोड़े कम कैंडिडेट थे, चौवन लाख उनतालीस हज़ार, कितने, चौवन लाख उनतालीस हज़ार प्यारे बच्चे रजिस्टर्ड कैंडिडेट थे, ठीक है। तो पूरा इन्होंने डाटा दिया है किसमें कितने फॉर्म हमारे आते हैं, क्योंकि कंपनी को सारा डाटा चाहिए, एजेंसी को सारा डाटा चाहिए। क्लियर। तो उन्होंने बस इतना बताया है। अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी, सर क्या न्यू एजेंसी जो होगी अब वो हमारा एग्जाम कराएगी, वो क्वेश्चन तैयार करेगी, या सर टीसीएस ही तैयार करेगी? बच्चे आपको पता है टेंडर जारी हुआ अभी, अभी क्या हुआ है, केवल टेंडर जारी हुआ है। अगर 10 दिन के अंदर अंदर, 10 से 15 दिन के अंदर टेंडर फाइनल हो जाता है, ठीक है, टेंडर फाइनल हो जाता है 10 दिन के अंदर अंदर, ठीक है।
तो हो सकता है जो न्यू एजेंसी टेंडर ले, ठीक है, जो न्यू एजेंसी आए वो आपके क्वेश्चन बैंक तैयार करे। आपको सब कुछ बताने वाला हमको तैयारी किस तरीके से करनी है, ठीक है। कितने 10 दिन के अंदर अंदर अगर ये मिल जाती है तो हो सकता है यही आपका क्वेश्चन बैंक तैयार करे एसएससी जीडी वाला। क्लियर? हो सकता है ना करे तो सर कौन करेगा फिर? बच्चे जैसे कि आपको पता है ये जो निकली है एसएससी जीडी की भर्ती टीसीएस के अंडर में निकली है। किसके? टीसीएस के अंडर में बच्चे, ठीक है। तो हो सकता है वही बनाए आपका एग्जाम भी, ठीक है, हो सकता है वही आपका क्वेश्चन बैंक तैयार करे, ठीक है। ये भी हो सकता है कि टीसीएस ही आपका क्वेश्चन बैंक तैयार करे। हो सकता है अगर ये फाइनल हो जाती है न्यू एजेंसी भी आ रहे बच्चे तो वो तैयार करे। तो आपको क्या करना है बस इतना समझ लीजिए। आपको पता है बच्चे आपका जो सिलेबस है उसमें हिंदी है, रीजनिंग है, मैथ्स है और जीके है। बच्चे कितने कितने क्वेश्चन है, सिलेबस में कोई चेंज नहीं है, सिलेबस में कोई चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। बीस क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन और बच्चे बीस क्वेश्चन, टोटल कितने क्वेश्चन? अस्सी क्वेश्चन। टोटल कितने क्वेश्चन प्यारे बच्चे? अस्सी क्वेश्चन। टाइम कितना होता है? एक घंटे का टाइम होता है, साठ मिनट आपको पता है, ठीक है, इतना आपको पता है। बच्चे आपको क्या रीजनिंग में क्या कोई चेंज? बच्चे कुछ भी नहीं, रीजनिंग तो आप देखेंगे, रीजनिंग तो आप जो पढ़ रहे हो केवल उसको पढ़ते रहिए, ठीक है। रीजनिंग आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा, जो प्यारे बच्चे आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, उसको पढ़ते रहिए बस अच्छे से। कोई सी भी एजेंसी कराए कोई भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। बस जितने चैप्टर हैं उन सभी को पढ़ लीजिए जितने मैंने आपको करा रखे हैं। क्लियर? बच्चे मैथ्स में कुछ भी चेंज नहीं होगा, बस लेवल में चेंज हो सकता है, थोड़ा लेवल अप हो सकता है, ठीक है, थोड़ा लेवल अप हो सकता है बस, और कुछ नहीं। मान लो परसेंटेज है तो परसेंटेज से क्वेश्चन आना ही है। अब हो सकता है पहले आसान आया था, इस बार थोड़ा सा अच्छे लेवल का आ जाए, ठीक है। तो चैप्टर आपको वही पढ़ने हैं और अच्छे तरीके से तैयार करने हैं, ठीक है। प्यारे बच्चे जी के हो सकता है टीसीएस अच्छी जीके देती है, ये आसान जीके दे दे, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि हर एजेंसी का अपना अलग अलग क्वेश्चन बैंक होता है, अलग अलग तैयार करने से। अब बच्चे बात करेंगे हिंदी की। अब जैसे कि आपको पता है अगर किसी बच्चे से आप पूछोगे एसएससी जीडी की हिंदी तो वो कहेगा ये ये सब ये ये आते हैं इसमें, ठीक है, ये ये चैप्टर आते हैं। इतना हर किसी बच्चे से जिसने एक बार एक, दो बार एग्जाम दे लिया वो बता देगा हर कोई बच्चा। अब क्या प्यारे बच्चे आपको क्या करना है, क्योंकि आपको पता है यहाँ से बच्चे व्याकरण से, ठीक है, जो संज्ञा सर्वनाम होती हैं, संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया, क्रिया, वर्णमाला, ठीक है। अभी तक आप SSC के एग्जाम देखेंगे, जितने भी और भी ये चैप्टर हैं विराम चिन्ह वगैरह वगैरह, यहाँ से क्वेश्चन नहीं उठाता। पर इस बार जो एग्जाम हुआ था प्यारे बच्चे 22 वाला, उसमें आपने देखा होगा एक किसी की शिफ्ट में दो से तीन क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन इस बार नए देखने को मिले। किसी में प्यारे बच्चे संज्ञा का क्वेश्चन था, संज्ञा से क्वेश्चन आया था। किसी में प्यारे बच्चे अव्यय से, अव्यय से क्वेश्चन विशेषण से उठा था प्यारे बच्चे, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन उठे थे। इस बार प्यारे बच्चे एक दो या क्वेश्चन में कुछ चेंज आया था। तो अब आपको क्या करना है, क्योंकि बच्चे भर्ती बार बार नहीं आती है, ठीक है, भर्ती बार बार नहीं आती। आपको जो हिंदी में पढ़ना है इस बार बच्चे, वो तो आपको पढ़ना है, जो पहले सिलेबस है उसको तो आपको अच्छे से पढ़ना है, पर बच्चे आपको संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, वर्णमाला, इन सबको भी अच्छे से तैयार रखना है, क्योंकि अगर आपको पेपर में मिल गए क्वेश्चन तो आप ये नहीं कह सकते मैं नहीं करूंगा, नहीं करोगे सिलेक्शन नहीं होगा, सीधी सी बात है, ठीक है। आपको पढ़ के जाना है, अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है, क्लियर है। या बस आप इतना कर लीजिए बच्चे, जो मैं यूपी पुलिस के लिए करा रहा हूँ, ठीक है, यूपी पुलिस के लिए हिंदी, बस आप उसको अच्छे से कर लीजिए। जैसे कि आप सभी को पता है, पिछली बार मैंने जीडी के लिए केवल 8 वीडियो में हिंदी कंप्लीट कराई थी, ठीक है, और बहुत लोगों ने मेरी कॉपी भी किया था, बट 8 वीडियो में प्यारे बच्चे आपको देखेंगे बहुत अच्छा स्कोर बच्चों ने किया था। और इस बार मैं आपको सभी सब्जेक्ट बहुत अच्छे से कंप्लीट कराने वाला हूं और जल्द ही आपका प्यारे बच्चे बैच लेकर आऊँगा मैं, बिल्कुल फ्री रहेगा क्योंकि मैं कोई पैसा नहीं लेता हूं, ठीक है, तो बिल्कुल फ्री रहेगा। 24 नवंबर से पहले पहले प्यारे बच्चे आपका बैच आ जाएगा। बस आपको क्या करना है, क्योंकि मैथ्स भी हम लगभग कंप्लीट कर चुके हैं, उसको अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। अभी इतना रखिए क्योंकि बाद में प्रैक्टिस कराऊंगा तो प्रैक्टिस आपको साथ में करते रहना है। बच्चे रीजनिंग भी आप जानते हैं बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं, मैथ्स और रीजनिंग बच्चे, ठीक है। और हिंदी जितने चैप्टर हो गए हैं, अभी केवल आप यूपी पुलिस की हिंदी पढ़िए। यूपी पुलिस की अगर आप हिंदी कंप्लीट करेंगे तो जीडी में फुल में से फुल मार्क्स करके आने वाले हैं। बात रहेगी प्यारे बच्चे हमारी जीके की बस, तो जीके पे आपका हमको बहुत अच्छे से ध्यान देना है, क्योंकि इस बार जो मेरे स्टूडेंट के नंबर कटे थे वो ज़्यादातर जीके में कटे थे बच्चे, ठीक है, वरना इसमें तो रीजनिंग फुल में से फुल हर बच्चा करके आया था। इसमें मैथ्स में बहुत अच्छा स्कोर किया था, जबकि मैंने पूरे चैप्टर नहीं कराए थे बच्चे। और हिंदी में आप देखेंगे फुल में से फुल बच्चे करके आए थे, क्लियर है। तो आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और प्यारे बच्चे डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर दिया है, व्हाट्सएप पर आप कोई भी मैसेज कर सकते हैं जो भी आपको पूछना है, क्लियर है। तो आपका बैच जल्दी ही आएगा अभी, क्योंकि हमने यूपी पुलिस को टारगेट किया है, वैकेंसी लगभग आने ही वाली है। तो आपका जीडी का सिलेबस कम है प्यारे बच्चे, आपका जल्दी ही, क्योंकि 3 महीने हमें मिलेंगे, 3 महीने हम बहुत अच्छे से कंप्लीट कोर्स कर सकते हैं, क्लियर है बच्चे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।